Hello, welcome to Rahman chemistry academy. आज मैं आपको नया टॉपिक जीओसी का पार्ट चल रहा है उसी की बात करूंगा। आज की टॉपिक है आपका बेसिकली Hyperconjugation, जो बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्ट है। जैसा कि आप जानते हैं कि ये इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है, हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है इसके बारे में, क्योंकि इसके बगैर हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को बेटर तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। तो वही इफेक्ट की सीरीज़ चल रही है, उसी सीरीज़ के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ आपको। Hyperconjugation को सिग्मा टू पाई बॉन्ड भी कहते हैं, सिग्मा टू पी बॉन्ड भी कहते हैं, नो बॉन्ड रेजोनेंस के नाम से जाना जाता है और बेकर नाथन इफेक्ट भी कहा जाता है। इसे समझ लीजिए आप इस तरीके से, रेजोनेंस जो आपने पढ़ा है, रेजोनेंस को तो स्टेबिलिटी में नंबर वन माना जाता है, बट नंबर टू में किसी का नाम आता है तो उसका नाम है Hyperconjugation. Hyperconjugation define करना बड़ा आसान है। सिंपल सी बात, आप तक आपने सुना होगा कि पाई इलेक्ट्रॉन का डिलोकलाइजेशन होता है, बट इस केस में पहली बार ऐसा होता है कि सिग्मा के इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में जंप करते हैं और वहाँ पे कंजुगेशन बनाने की कोशिश करते हैं। इसी को हम Hyperconjugation कहते हैं। सिग्मा बॉन्ड जो एग्जिस्ट करता है डिफरेंट प्लेन में, डिलोकलाइज करना उसका आपस में बहुत डिफिकल्ट होता है, तो Hyperconjugation के जरिए क्या होता है, वो डिलोकलाइज करने की कोशिश करते हैं with the respect of pi bond. ये खास बात लिखा हुआ यहाँ पे याद रखिएगा, रेजोनेंस इफेक्ट से ये लेस इफेक्टिव होता है, बट इंडक्टिव इफेक्ट से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव माना जाता है। यहाँ पे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मिथाइल बेंजीन के अंदर भी पाया जाएगा। पहले हम समझते हैं ये कहाँ कहाँ हो सकता है। पहला कंडीशन हमेशा याद रखिएगा, जो कार्बन एटम पे यहाँ फिर रेडिकल में दिखा रहा हूँ, इस कार्बन के पास sp2 hybridisation होना चाहिए और उसके एडजेसेंट जो कार्बन अटैच्ड होते हैं उसमें sp3 hybridisation होना चाहिए और साथ में उसमें हाइड्रोजन होना चाहिए। That hydrogen is termed as alpha hydrogen atom. मैं बता दूं आपको अल्फा हाइड्रोजन एटम कहाँ होते हैं। अगर हम सी एच टू रेडिकल को एक फंक्शनल ग्रुप की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो that is called alpha carbon कहलाएगा। उस अल्फा कार्बन में हाइड्रोजन होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए यहाँ पे Hyperconjugation हो सकता है। तो पहचानने का सिंपल तरीका है कि देखिए कार्बन जो अटैच्ड है इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होना चाहिए, sp2 होना चाहिए, that is sp2 hybridisation होना चाहिए। उससे अटैच जो कार्बन प्रेजेंट है उसके अंदर अल्फा हाइड्रोजन होना बहुत कंपलसरी है। अगर अल्फा हाइड्रोजन एटम नहीं होगा वहाँ पे कभी भी कतई Hyperconjugation नहीं हो सकता। सेकंड केस में देखिए डबल बॉन्ड यहाँ प्रोपीन लिया है मैंने, इसमें भी देखिए इसका sp2 hybridisation होगा, ये भी sp2 होगा आपका हाइब्रिडाइजेशन का, चेक करें आप, that is also sp2 hybridisation, but ये कार्बन आपका sp3 होगा। तो sp3 carbon के साथ अगर इसमें अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट है तो वैसे कंडीशन में ये Hyperconjugation आपस में कर सकते हैं sp2 और sp3 के बीच में। सेकंड बात है जो यहाँ बताई जा रही है, देखिए यहाँ पे Hyperconjugation पॉसिबल है दो कार्बन के बीच में, जब कम से कम एक के पास sp3 hybridisation हो और दूसरे उसके पास अल्फा हाइड्रोजन कम से कम एक जरूर होना चाहिए, मिनिमम की बात कर रहे हैं, और वो sp2 या sp के साथ हाइब्रिडाइज अटैच्ड होना चाहिए। तो sp3 carbon का अगर sp2 या sp3 के साथ अटैचमेंट हो, साथ में उसमें हाइड्रोजन अगर होता है तो वहाँ पे Hyperconjugation हो सकता है। Hyperconjugation के बारे में देखा जाए तो वो बेसिकली कार्बोकेटाइन में हो सकता है, जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ कार्बोकेटाइन डायग्राम देख सकते हैं आप, C S three C S two plus. ये होने को आपको फ्री रेडिकल में C S three C S two dot दिया, इसमें प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सब आते हैं, इसमें प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सब आते हैं। सिर्फ याद रखिए कार्बन एनायन में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कार्बन एनायन में अगर आप स्ट्रक्चर बनाएंगे या माइनस, तो गौर करेंगे कि दोनों का हाइब्रिडाइजेशन जो मिलेगा आपको दोनों के हाइब्रिडाइजेशन क्या होंगे वो देखिए आप यहाँ देख सकते हैं। इसका हाइब्रिडाइजेशन भी आपको sp3 मिलेगा यहाँ पे और इसका भी sp3। तो ऐसे कंडीशन में कभी भी Hyperconjugation नहीं हो सकता। तो कार्बन एनायन में क्योंकि ऑर्बिटल काफ़ी फिल्ड होते हैं और दोनों का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है तो वहाँ पे पॉसिबल नहीं होता। Hyperconjugation की खास फीचर क्या है देखिए हमेशा कि जब भी आप hyperconjugation alpha hydrogen atom present है, जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने sp3 लिया, तो ऐसे केस में जितने अल्फा हाइड्रोजन एटम होंगे उतना ज़्यादा Hyperconjugation वाले स्ट्रक्चर बन सकते हैं। कहता है कि अल्फा कार्बन कंडीशन है sp3 hybridise होना चाहिए, कम से कम उसमें एक हाइड्रोजन एटम होने चाहिए। sp3 sp3 के बीच में कभी भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता है। इससे पहले हम अभी थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ कि डायग्रामेटिकली हम उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, किस तरह से हम उसको प्रूफ करते हैं कि सिग्मा टू पाई कंजुगेशन होता कैसे है, हम उसको अभी अगले पार्ट में। आइए अब समझते हैं किस तरीके से Hyperconjugation वर्क करता है, उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने कार्बोकैटायन मैकेनिज्म को समझाने की कोशिश किया है किस तरीके से Hyperconjugation वर्क करेगा। पहले हम कंपाउंड को देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे C S three C S two plus एक कार्बोकैटायन है। यहाँ पे सी एस थ्री जो अटैच्ड है, कार्बोकैटायन से अटैच कार्बन को हम अल्फा कार्बन कहते हैं। जैसा कि Hyperconjugation कहता है कि अल्फा में हाइड्रोजन होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे तीन हाइड्रोजन आपको नज़र आ रहे होंगे, there are three hydrogen are नज़र आ रहे होंगे आपको यहाँ पे। हम इन थ्री हाइड्रोजन को गौर से देखेंगे। इस कार्बन पे देखिए चार बॉन्ड, तीन बॉन्ड हाइड्रोजन का, एक कार्बन का, there is sp3 hybridization takes place. जब तीन हाइब्रिडाइजेशन आपको साफ नज़र आ रहे हैं यहाँ पे, जो आपको दिखाई दे रहे हैं तीन हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे नज़र आ रहा है, sp3 है। दूसरा क्या है, sp2 hybridization show कर रहा है। sp2 का मतलब हम जानते हैं carbon can form sp3 hybridization also. उसके पास तीन p orbital होते हैं, उसमें से एक p orbital खाली है। मैंने इसे ओपन कर दिया, देखिए तीनों सिग्मा बॉन्ड दिखा दिया, और यहाँ पे ये दो सिग्मा बॉन्ड और प्रेजेंट है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, बट ये देखिए हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, इसके पास वैकेंट p orbital है। तो यहाँ जो H के पास दो इलेक्ट्रॉन थे, इसको क्या किया इसने, ट्रांसफर किया। देखिए किसको दिया, इसको वैकेंट पी ऑर्बिटल में। तो जाहिर सी बात है इसमें जो इलेक्ट्रॉन जो दोनों हैं, एक तो इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन का जो सिग्मा बॉन्ड बनाता है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन कंजुगेशन में सपोर्ट करता है, मतलब डबल बॉन्ड बनाता है। तो अगले स्ट्रक्चर में देख सकते हैं यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म किया। बाकी देखिए जिस हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन दिया उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है। कहते हैं इसकी हालत बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह होती है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे का आप टॉफ़ी अगर छीन लें तो उसके बाद क्या होगा कि वो बच्चा आपके पीछे इर्द गिर्द घूमता रहेगा। तो वही कहानी यहाँ पे H plus ion की होती है। H plus ion क्या करता है कि वेट करता है because of यहाँ पे नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है और एक नया पाई बॉन्ड बन चुका है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन की वजह से यहाँ प्रेजेंट होता है। बट H plus और इनके बीच में, कार्बन के बीच में कोई बॉन्ड नहीं होता, इसलिए नाम पड़ गया इसका नो बॉन्ड रेजोनेंस। जैसा कि हमने लिख दिया यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, that is no bond resonance. यही काम अगर ये, ये हाइड्रोजन भी कर सकता तो नेक्स्ट स्टेप में देखिए ये हाइड्रोजन यही काम किया। अब क्या हुआ कि इस हाइड्रोजन को इस इलेक्ट्रॉन लौटा देता है, वापस दोबारा इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेता है। तो देखिए इसको थ्री टाइम्स, जितने अल्फा हाइड्रोजन होते हैं उतना टाइम्स इनको डबल बॉन्ड बनने का मौका मिलता है। जस्ट रेजोनेंस की तरह है, बट इसकी स्टेबिलिटी रेजोनेंस से थोड़ी कम होती है Hyperconjugation की। इस तरह से जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट होंगे, कार्बोकैटायन उतना टाइम्स Hyperconjugation करता रहेगा। यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड बनता है, जितना बॉन्ड पहले था उतना ही बॉन्ड यहाँ भी प्रेजेंट होगा। अगर काउंट करके देखें यहाँ पे तीन एक चार बॉन्ड थे, यहाँ पे देखिए दो और दो चार बॉन्ड है। इसमें बॉन्ड में कोई कमी नहीं होती, बट ये फर्क पड़ता है कि यहाँ पे एक नया पाई बॉन्ड बन जाता है और थ्री टाइम्स पाई बॉन्ड बनने का मौका मिलता है। एक तो ये हाइड्रोजन करेगा, दूसरा ये, तीसरा ये, थ्री टाइम्स हो सकता है।
सिमिलरली अगर आप इसी को अल्कीन में अगर चेक करें तो कैसे अल्कीन में आप Hyperconjugation शो कर सकते हैं, यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा आपको C H three C H double bond C H two. अगर आप गौर से देखें तो इनका हाइब्रिडाइजेशन भी अगर हम देखें तो एस पी टू ही होगा, इनका भी एस पी टू होगा और इनका भी एस पी टू प्रेजेंट होगा। और इसके साथ जो कार्बन अटैच, जिसे हम अल्फा कार्बन कहेंगे, because double bond is act as a function group, function group attach carbon को हमेशा अल्फा कहा जाता है। यहाँ पे तीन हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं, देख रहे हैं। इसका हाइब्रिडाइजेशन अगर आप चेक करें तो इसका हाइब्रिडाइजेशन भी आपको एस पी थ्री मिलेगा, that is called S P three hybridization. अब क्या करते हैं, ये पाई इलेक्ट्रॉन पहले आगे शिफ्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है यहाँ नेगेटिव चार्ज। उसके बाद यहाँ पे ऑर्बिटल एक वैकेंट होता है। वैकेंट होने के बाद देखिए यहाँ पे क्या हो गया, ये एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, क्योंकि सिग्मा बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड और एक sigma bond hydrogen, S P two hybridization का एस पी टू ही रहता है, इसमें कोई कमी नहीं आती। बट यहाँ पे एक ऑर्बिटल खाली हो गया। फिर वैसे ही पड़ोस का जो अल्फा हाइड्रोजन एटम है अपना दोनों इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसफर करेगा, यहाँ डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो जाएगा। इस तरह से देखिए, अगर मान लीजिए इसने इलेक्ट्रॉन, इसने इलेक्ट्रॉन दिया, तो सॉरी मैंने यहाँ से दिखा दिया, आप समझ लीजिए कि ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन लिया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन ले लिया, इसने आगे ट्रांसफर किया, that is called sigma to p orbital conjugation, sigma to pi conjugation कहलाता है। यही हालत यहाँ पे भी होगी, जितने अल्फा हाइड्रोजन आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे उतना टाइम से Hyperconjugation करता रहेगा। जैसे एक बार तो यहाँ से देखिए एच प्लस आना है, same as that is called no bond resonance. यही काम फिर ये भी करेगा, यही काम फिर आपको ये भी करेगा। इसका मतलब जितने अल्फा प्रेजेंट होंगे उतना टाइम से इसको डबल बॉन्ड बनाने का मौका मिलेगा, सिग्मा टू पाई कंजुगेशन करेगा और उसकी स्टेबिलिटी यहाँ पे इंक्रीज करेगी। इस तरह से Hyperconjugation को आप डायग्रामेटिक तौर पर रेजोनेंस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं। उसके बाद आगे देखिए क्या होता है। आगे नेक्स्ट टॉपिक में आपको सारी चीज़ और प्रीवियस पार्ट में देखा होगा कि कार्बन कटायन या आपके पास फ्री रेडिकल या आपके पास अल्कीन जो प्रेजेंट है किस तरह से Hyperconjugation करता है, सिग्मा टू पाई कंजुगेशन आपने समझ लिया होगा, पिछले वाले पिछले वाले टॉपिक में मैंने अभी बताया, अभी आपको दिखाया डायग्राम की तरह से उसको दिखा सकते हैं। अब कुछ रूल को जानना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। वो रूल क्या है, कितना ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट होंगे उतना ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी कार्बोकैटायन की बढ़ेगी, फ्री रेडिकल की बढ़ेगी, अल्कीन की बढ़ेगी, अल्काइन की बढ़ेगी। क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन एटम जितना ज़्यादा number of alpha hydrogen atom present होंगे उतना ज़्यादा वो Hyperconjugation कर सकता है, उतना टाइम्स उसकी स्टेबिलिटी बढ़ सकती है। बेसिकली तीन टाइप के Hyperconjugation होते हैं। पहला होता है आइसोवैलेंट Hyperconjugation. इस Hyperconjugation में क्या होता है कि Hyperconjugation स्ट्रक्चर जो भी स्ट्रक्चर पहले से प्रेजेंट है उसमें जो नंबर ऑफ बॉन्ड है और जो आपका खासकर वो Hyperconjugation में जो नंबर ऑफ बॉन्ड बनाएंगे, दोनों बॉन्ड क्या मिलेंगे, दोनों सेम मिलेंगे आपको। ये खासकर कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल में आपको मिलेगा। आप पीछे प्रीवियस वाले वीडियो में, पीछे, पीछे वाले टॉपिक में थोड़ी देर पहले मैंने बताया आपको, उसे आप दोबारा से देख सकते हैं कि उसमें कितने सारे बॉन्ड दोनों में सेम है या नहीं। सेकंड वाला होता है सेक्रीफिशियल Hyperconjugation, मतलब कार्बोकैटायन और फ्री रेडिकल में आपने समझ लिया होगा कि जितने बॉन्ड पहले प्रेजेंट होते हैं Hyperconjugation के बाद भी उतने ही बॉन्ड प्रेजेंट होंगे। सेक्रीफिशियल Hyperconjugation का मतलब होता है सेकंड स्ट्रक्चर जो बनता है Hyperconjugation के बाद वो पहले स्ट्रक्चर से उसके अंदर बॉन्ड्स कम होते हैं। ये खासकर अल्कीन्स, अल्काइंस और अल्काइल बेंजीन में, खासकर अगर आप मिथाइल बेंजीन का Hyperconjugation इसमें अगर करेंगे Hyperconjugation एक बॉन्ड कम हो जाएगा, इसमें Hyperconjugation करेंगे एक बॉन्ड कम हो जाएगा। तो इस चीज़ पर आपको ध्यान देना होगा।
तीसरी बात का reverse and negative cross hyperconjugation, ये खासकर वहाँ होता है जहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन एटम की जगह पर अगर हम क्लोरीन को रिप्लेस कर दें तो वैसे केस में Hyperconjugation नहीं पॉसिबल हो पाता। अगर यहाँ सी एल थ्री जगह पे एच होता तो शायद तीन Hyperconjugation बन पाते, बट हैलोजन की वजह से Hyperconjugation करना छोड़ देगा, या Hyperconjugation नहीं बन पाएगा। ये खास बात याद रखिए, Hyperconjugation के स्ट्रक्चर को प्रिडिक्ट करना चाहते हैं कितने Hyperconjugation बन सकते हैं, आप सिर्फ number of alpha hydrogen atom को काउंट कीजिए और उसके जरिए पता लगा सकते हैं कितना Hyperconjugation ये बना पाएंगे। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बारे में बताया था मैंने कि नंबर ऑफ पाई बॉन्ड को देख लीजिए, उसके प्लस वन ऐड कर दिए, इतने सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये बन सकते हैं, आप उसे फाइंड आउट आसानी से कर पाएंगे। इसी की बेसिस पे, Hyperconjugation बेसिस पे हम स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन को डिफाइन कर सकते हैं कि कार्बोकैटायंस क्या हैं। कार्बोकैटायन बेसिकली क्या होता है कि जिसमें कार्बन में डायरेक्टली पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है उसमें अल्फा कार्बन एटम होने चाहिए। हम ये कार्बन के जो प्लस चार्ज दिखाई दे रहा है आपको, बेसिकली इससे अटैच जो आपको कार्बन दिख रहा है that is called alpha कहलाता है। जैसे यहाँ पे that is, ये कार्बोकैटायन है आपके पास दिख रहा होगा, प्लस चार्ज प्रेजेंट है, इससे अटैच कार्बन को हम अल्फा कहते हैं। उसमें हाइड्रोजन भी आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए थ्री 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 मतलब नाइन टाइम्स अल्फा हाइड्रोजन एटम है। यहाँ पे अगर सेकेंडरी को, ये प्राइम, ये हमारा टर्शरी कार्बोकैटायन नजर आ रहा होगा आपको, that is called tertiary. ये हमारे पास है सेकेंडरी कार्बोकैटायन और ये हमारे पास है प्राइमरी कार्बोकैटायन। ये सिंपल हमने मिथाइल कार्बोकैटायन लिया है और यहाँ पे कोई अल्फ़ा तो है ही नहीं। तो आप काउंट कर सकते हैं कि अल्फ़ा के अकॉर्डिंग आप ये देख सकते हैं इसके अंदर कितना Hyperconjugation हो सकता है, कितना तो उसकी स्टेबिलिटी होगी। तो अल्फा हाइड्रोजन एटम यहाँ काउंट करें नाइन होंगे तो नाइन टाइम्स ये स्ट्रक्चर चेंज करेगा, डबल बॉन्ड बनाएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा, सिग्मा टू पाई कंजुगेशन करेगा, जिससे क्या होगा ये नाइन टाइम्स Hyperconjugation इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी। इसमें सिक्स अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, थ्री इधर थ्री इधर सिक्स, इसमें देखिए सिर्फ थ्री, इसमें देखिए थ्री है, यहाँ पे हम देखें तो सिर्फ यहाँ पे कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। जहाँ पे अल्फा नहीं होगा वहाँ पे जाहिर सी बात है वो Hyperconjugation नहीं कर पाएंगे, उनके स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल नहीं हो सकते। सेम एज आप आगे देख सकते हैं C S three C S two plus C S three, कुछ नहीं करना आपको, अल्फा काउंट करना। देखिए यहाँ अल्फा तीन थे, C S three C S two ethyl carbocation, ये देखिए हमने प्रोपाइल कार्बोकैटायन लिया, इसमें अटैच कार्बन एक ही अल्फा है, अल्फा इसमें सिर्फ दो हाइड्रोजन प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए हमने आइसोप्रोपाइल कार्बोकैटायन लिया है, इसमें अल्फा एक है और इसमें अगर देखें तो कोई अल्फा है ही नहीं। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर वो होगा C S three C S two plus, उसके बाद आपका C S three C H two C S two plus, उसके बाद आपका ये आपका आइसोप्रोपाइल कार्बोकैटायन, उसके बाद आपका इसमें कोई अल्फा है ही नहीं, इसकी स्टेबिलिटी सबसे कम हो जाएगी। आगे और भी देख सकते हैं C S three C S two C S two propyl carbocation लिया मैंने, और यहाँ पे देखिए C S three C S two C S two C S two plus लिया हमने। तो यहाँ पे दोनों की स्टेबिलिटी अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे हम एक बात कहेंगे, यहाँ टू टाइम्स Hyperconjugation होगा, बिल्कुल सही है। और इसमें भी अगर आप देखें तो आप पाएंगे कि टू टाइम्स ही Hyperconjugation होगा, बट यहाँ पे एक खास बात है कि प्लस चार्ज प्रेजेंट है और यहाँ इंडक्टिव इफेक्ट इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट होगा, बट यहाँ पे मिथाइल है, यहाँ पे इथाइल है, इथाइल के अंदर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी ज़्यादा होती है, इसका प्लस आई ज़्यादा स्ट्रांग होता है, इसलिए हम इसको ज़्यादा स्टेबल मानेंगे एज कम्पेयर टू this. तो हम सिर्फ और सिर्फ Hyperconjugation नहीं, साथ में इंडक्टिव इफेक्ट को देख करके भी हमें इसके बारे में पता चलता है कौन ज़्यादा स्टेबल होता है। नीचे एक बहुत बड़े बड़े पॉइंट में लिखा हुआ दिख रहा है आपको, रेजोनेंस को हम टॉप पे मानते हैं स्टेबिलिटी के नाम पे, उसके बाद Hyperconjugation आता है, उसके बाद आपका इंडक्टिव इफेक्ट आता है।
यही देखिए आप प्लस आई इफेक्ट का ऑर्डर जो है, प्लस आई इफेक्ट अगर ज़्यादा क्यों होता है तो इसके पीछे Hyperconjugation का ऑर्डर भी दिख जाएगा आपको। प्लस आई इफेक्ट देखिए यहाँ पे टर्शरी में सबसे ज़्यादा है, फिर सेकेंडरी में है, उसके बाद इथाइल में है, फिर आपका मिथाइल में। बिल्कुल अपोजिट है। Hyperconjugation सी एच थ्री में सबसे ज़्यादा होगा, सी टू एच फाइव में, क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन एटम कम हो जाएंगे, सेकेंडरी में उससे कम हो जाएगा और टर्शरी में बिल्कुल ही नहीं होगा। तो Hyperconjugation जस्ट इंडक्टिव इफेक्ट का रिवर्स होता है, ये आपको जहन में रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए कार्बोकैटायन बना है। एक्चुअली जहाँ पे आपको कॉर्नर दिखता है वहाँ पे बेसिकली कार्बन प्रेजेंट है, ये हमेशा याद रखिएगा। जो भी ये दिख रहा है that is यहाँ भी कार्बन है और यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे तीन हाइड्रोजन छुपे हुए हैं, ये आपको पता समझना पड़ेगा अपने से खुद से। यहाँ पे आपका सी एच टू प्रेजेंट है, दो हाइड्रोजन छुपा हुआ है इसमें। यहाँ पे आपका सी एच थ्री प्रेजेंट है, तीन हाइड्रोजन है यहाँ पे। और यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे सिर्फ आपको मिलेगा सी एच, क्योंकि प्लस चार्ज आ गया। अब आप देखिए यहाँ पे तीन अल्फा, यहाँ दो अल्फा, टोटल पाँच अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट है। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे भी सी एच थ्री होगा आपके पास। अब आप समझ चुके हैं कॉर्नर पे सी एच थ्री होता है, यहाँ पे सी एच थ्री। यहाँ पे देखिए सिक्स अल्फा हाइड्रोजन हो चुके हैं। इसमें अगर आप काउंट करें यहाँ प्लस चार्ज है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, सिर्फ एक एक हाइड्रोजन छुपे हुए हैं यहाँ पे बस। अल्फा के नाम पे अगर देखा जाए there only one hydrogen is present. यहाँ एक ये अल्फा कार्बन है और ये वाला अल्फा कार्बन, कार्बन प्लस से अटैच कार्बन को हम अल्फा कहते हैं। तो यहाँ सिर्फ दो अल्फा हाइड्रोजन मिलेंगे। अगर हम इसे एक फंक्शनल ग्रुप माने तो ये अल्फा होगा यहाँ पे और यहाँ पे एक अल्फा, तो अंडरस्टूड है। देखिए यहाँ पे दो हाइड्रोजन होगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा, यहाँ पे सी एच टू, यहाँ पे एक, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं there is only three alpha hydrogen atom present, three alpha H present है। यहाँ पे आएंगे आपको तो यहाँ पे सी एच थ्री प्रेजेंट है, तो इसका मतलब हर कॉर्नर में तीन थ्री थ्री या नाइन हो जाएंगे। ये देखिए ये भी सी एच थ्री, ये भी सी एच थ्री, तो नाइन हाइड्रोजन प्रेजेंट है यहाँ पे। और यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एक तो सी एच टू होगा छुपा हुआ अल्फ़ा के नाम पे, एक यहाँ पे सी एच थ्री होगा छुपा हुआ अल्फ़ा के नाम पे, और यहाँ पे एक सी एच थ्री छुपा होगा अल्फ़ा के नाम पे। तो आप काउंट कर सकते हैं three two five, three three six, two. यहाँ पे देखिए अल्फ़ा एक यहाँ होगा दो, यहाँ होगा एक, क्योंकि यहाँ पे चार बॉन्ड होते हैं कार्बन में, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन, चौथा बॉन्ड ये हाइड्रोजन यहाँ छुपा हुआ है। इस तरह देख सकते हैं यहाँ पे दो और एक तीन अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, इसको आप नहीं मानेंगे, गलत है ये चार, तीन अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। तो आप इसे काउंट कर सकते हैं कि इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। तो one two three four five six हमारे पास प्रेजेंट है, सबसे ज़्यादा नंबर वन पे सिक्स, फिर देखिए नाइन हाइड्रोजन, फिर एट हाइड्रोजन, फिर आपका देखिए सिक्स हाइड्रोजन, फिर फाइव हाइड्रोजन, उसके बाद थ्री, उसके बाद टू। इस तरह से हम हाइड्रोजन को देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ गलत किया हुआ है, यहाँ पे ऐसे करते हैं हम फोर को हम ले जाएंगे यहाँ, फोर सही नहीं, सही है, फोर सही है, फिर आपका थ्री सबसे कम टू अल्फा हाइड्रोजन। इस तरह से आप कंपाउंड की स्टेबिलिटी Hyperconjugation के रिस्पेक्ट में देख सकते हैं। सेम एज यहाँ पे अगर हम आते हैं, देखिए ये हमारे पास साइक्लिक सी एस टू प्लस है, साइक्लिक है, साइक्लोहेक्सेन है, इसमें देखिए प्लस चार्ज यहाँ प्रेजेंट है। सबसे पहले हमें करना क्या है, इसमें अल्फ़ा असाइन करना। सबसे पहला काम अल्फ़ा असाइन कीजिए। तो इसका अल्फ़ा कहाँ हो सकता है, इससे अटैच कार्बन यहाँ पे ये अल्फ़ा हो सकता है, सॉरी अभी ठीक करता हूँ इसको, ये देखिए यहाँ पे ये अल्फ़ा हो सकता है, सिर्फ एक अल्फ़ा यहाँ हो सकता है। इसमें अगर देखिए प्लस चार्ज हो तो अल्फ़ा देखिए यहाँ भी हो सकता है, अल्फ़ा यहाँ भी हो सकता है और अल्फ़ा यहाँ भी हो सकता है। इसमें अगर देखें तो अल्फ़ा एक यहाँ हो सकता है, अल्फ़ा एक यहाँ हो सकता है आपका। इसमें अगर आप चेक करें तो यहाँ प्लस चार्ज है तो यहाँ अल्फ़ा हो सकता है और यहाँ अल्फ़ा हो सकता है, यहाँ प्लस चार्ज है तो यहाँ अल्फ़ा हो सकता है और यहाँ अल्फ़ा हो सकता है। तो पहले आप अल्फ़ा से हाइड्रोजन काउंट करेंगे। यहाँ पे देखिए तीन बॉन्ड बना, एक बॉन्ड बचा, मतलब एक अल्फ़ा हाइड्रोजन एटम है। यहाँ पे देखिए C H two C H two होगा तो दो चार और चार तीन सात हाइड्रोजन प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए एक होगा, यहाँ पे देखिए दो, दो एक कितने हो गए, तीन हाइड्रोजन प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए एक दो होगा, यहाँ पे, यहाँ पे दो चार होंगे इसके पास, यहाँ भी दो और दो चार हो जाएंगे। अब थोड़ा कन्फ्यूजन, यहाँ चार चार दोनों सेम हो रहे हैं। पहले हम इसको देखते हैं। सबसे ज़्यादा स्टेबल आप जानते हैं Hyperconjugation और प्लस आई इफेक्ट दोनों को अप्लाई करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे सबसे स्टेबल यहाँ पे Hyperconjugation की बात करें क्योंकि नंबर वन पे रेजोनेंस है, नंबर टू पे Hyperconjugation, नंबर थ्री पे इंडक्टिव है। पहले Hyperconjugation से हम देख लेते हैं, उसके बाद हम इंडक्टिव इफेक्ट पे जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सेवन नंबर पे सेकंड वाला सबसे टॉप पे होगा। फिर देखिए फोर वाले में प्रॉब्लम आ रही है, फोर और फाइव में। फोर में आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए दोनों साइड से अगर देखें तो प्लस आई इफेक्ट हो रहा है, इलेक्ट्रॉन दे भी रहा है इसमें। यहाँ पे देखिए दोनों साइड से दे रहा है, गौर से देखिएगा, ठीक है। लेकिन खास बात क्या है, यहाँ पे फोर टाइम्स Hyperconjugation. दूसरी बात ये मिथाइल ग्रुप जो है करीब में अटैच्ड है। यहाँ पे देखिए जितना करीब होगा alkyl group substituted group present है, जो आप यहाँ पे अगर अल्फा मानते हो उसे अटैच देखिए सेकेंडरी का टर्शरी सेकेंडरी कार्बन अटैच्ड है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पंप कर सकता है, प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा होगा, इसलिए हम फोर को पहले लिखेंगे। उसके बाद हम फिफ्थ पे जाएंगे, बाकी आप देख सकते हैं। उसके बाद आपका थर्ड पोजीशन, वन में एक अल्फा सबसे आखिरी में चला जाएगा। इस तरह से जब भी आप स्टेबिलिटी को देखें तो आपको hyperconjugation, inductive effect, resonance तीनों का दिमाग लगाना पड़ेगा, तब जाके आप स्टेबिलिटी की पकड़ कर सकते हैं। ये तीन एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए दिए दिए हुए हैं। इसको अगर देखें C S three O C S two, अच्छा ओ के अंदर जानते हैं कि आप दो लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं। आप रेजोनेंस को पहले भी देख चुके होंगे, रेजोनेंस मैंने बताया है पहले, आप अगर वीडियो देख चुके हैं तो आप रेजोनेंस को भी अप्लाई करेंगे, रेजोनेंस पहले देखना है, उसके बाद Hyperconjugation देखना है, उसके बाद हम इंडक्टिव देखेंगे। ये तीन चीज़ हमारे पास, अब अब तीन चीज़ों का बाद ख्याल रखना पड़ेगा आपको, रेजोनेंस, Hyperconjugation और इंडक्टिव इफेक्ट। इस केस में देखिए तो ये डायरेक्टली इलेक्ट्रॉन दे करके यहाँ पार्शियल डबल बॉन्ड बना सकता है, रेजोनेंस शो कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्लस चार्ज प्रेजेंट है, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन देगा, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन लेने में बड़ा माहिर होता है। अगर यहाँ नेगेटिव चार्ज होता है तो इलेक्ट्रॉन लेकर डिलोकलाइजेशन करता है, तो यहाँ पे Hyperconjugation ही हो सकता है, यहाँ पे रेजोनेंस नहीं हो पाएगा। कार्बोकेटायन में सी डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो आप जानते हैं कि कभी भी वहाँ पर रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है, ये सिर्फ माइनस आई इफेक्ट शो करता रहेगा। हम प्लस आई की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ तीन अल्फा प्रेजेंट है, क्योंकि इस वाले कार्बन पे हाइड्रोजन है ही नहीं, तो यहाँ पे तीन हाइड्रोजन प्रेजेंट है, that is three alpha hydrogen atom.
नेक्स्ट वाले पार्ट में अगर आप आएँ तो आपको यहाँ भी अल्फ़ा मिलेगा और यहाँ भी अल्फ़ा मिलेगा। तो जाहिर सी बात है रेजोनेंस के सामने हम Hyperconjugation कुछ मानते नहीं, तो नंबर वन पे हम रेजोनेंस पे आएंगे। नंबर टू पे हमारे पास देखिए थर्ड वाला जो आपके पास ये पहला एग्जाम्पल था, ये फर्स्ट था, ये सेकंड एग्जाम्पल था, ये आपका थर्ड। तो थर्ड वाले में Hyperconjugation का मौका मिलेगा सिक्स टाइम, और सेकंड वाले में यहाँ पे सिर्फ थ्री अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट है, सिक्स से कम है, यहाँ पे रेजोनेंस हो नहीं पा रहा, इसलिए हम इसको थर्ड, इसको सेकंड को थर्ड आखिरी सबसे अनस्टेबल मानेंगे इसको। तो इन तीनों में देखें तो स्टेबिलिटी ऑर्डर वन, फिर थ्री, उसके बाद आपका टू का नंबर आता है। इस तरह से ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे आपको Hyperconjugation के, आगे और भी देख सकते हैं। देखिए ये हमारे पास वन टू थ्री फोर फाइव, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास चार हैं। चार में सबसे पहले चेक कीजिए यहाँ पे प्लस चार्ज प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन है। पहली बात देखिए गौर करना होगा, यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा कि रेजोनेंस पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है। हाँ भैया ये इलेक्ट्रॉन, सॉरी एक मिनट एक मिनट, अगर हम देखें यहाँ पे तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ दे सकता है, इसको जंप कर सकता है, पार्शियल डबल बॉन्ड बना सकता है, बिकॉज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर है और ऑक्सीजन डोनर एटम बन जाता है अगर सामने कार्बोकैटायन हो, उसका तो वैकेंट पी ऑर्बिटल है, वहाँ कंजुगेशन कर सकता है, मतलब रेजोनेंस बन सकता है। इस केस में आएंगे तो रेजोनेंस पॉसिबल है क्योंकि अल्टरनेट कार्बन है, कार्बन के बाद प्लस चार्ज प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन नहीं पहुंचेगा। तो ऐसे केस में हम अल्फा एक यहाँ तीन यहाँ होगा, अल्फा यहाँ होगा, अल्फा यहाँ होगा। देखिए थ्री थ्री सिक्स और टू होगा यहाँ बीच में, तो आठ हाइड्रोजन यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे तीन अल्फा भी है, अच्छा ठीक है, यहाँ प्लस चार्ज है तो यहाँ पे देखिए हम जानते हैं यहाँ पे सी एस थ्री भी होगा, जिसकी वजह से हम कहेंगे there is alpha hydrogen atom तीन प्रेजेंट है। यहाँ अल्फा भी है, रेजोनेंस भी है, यहाँ पे सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट है। अगर आप इस केस में आएंगे तो देखिए यहाँ पे हमारे पास लोन पेयर प्रेजेंट है, यहाँ पे लोन पेयर प्रेजेंट है, यहाँ पे लोन पेयर प्रेजेंट है। जाहिर सी बात इलेक्ट्रॉन देख के रेजोनेंस बना सकता है, डायरेक्टली अटैच्ड है। और उसके बाद हम देखें तो उसमें अल्फा एक, अल्फा दो, मतलब छः अल्फा हाइड्रोजन एटम और रेजोनेंस प्रेजेंट है। थर्ड वाले, फोर्थ वाले पोर्शन में आएंगे, देखिए यहाँ पे रेजोनेंस नहीं पॉसिबल है। अल्फा देखिए यहाँ पे इस पे तो नहीं होगा, यहाँ इस, इस प्लस चार्ज से अटैच कार्बन है जो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, ये अल्फा है यहाँ तीन और यहाँ दो, तो तीन और दो मिलके पाँच हाइड्रोजन बन जाते हैं। यहाँ पे गौर कीजिए, यहाँ भी पॉसिबल नहीं, क्या पॉसिबल नहीं है, रेजोनेंस पॉसिबल नहीं, बिकॉज ऑक्सीजन काफ़ी दूर हो गया, क्योंकि डायरेक्टली अटैच होना चाहिए कार्बोकैटायन से, तभी ये रेजोनेंस कर सकता है। तो ऐसे केस में अल्फा ये हो गया, अल्फा ये हो गया, तो यहाँ पे तीन और दो पाँच अल्फा हो सकते हैं बस। अब यहाँ पे देखिए resonance plus three alpha, resonance plus six alpha. अब आप अंदाज़ा लग रहा होगा किसको मिलना चाहिए, तो नंबर थ्री को पहले लिख दिया। नंबर वन रेजोनेंस प्लस थ्री अल्फा, तो नंबर वन उसके बाद आएगा। नंबर टू में देखिए एक अल्फा हाइड्रोजन एटम, नंबर टू आएगा। नंबर फाइव में, नंबर फोर में, नंबर इसमें फाइव अल्फा, इसमें भी फाइव अल्फा हाइड्रोजन एटम है। लेकिन अब ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देखना पड़ेगा आपको कि किसके पास करीब हो रहा है। तो हम जाएंगे, जानते हैं कि यहाँ पे थोड़ा करीब इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे करीब मिलेगी ऑक्सीजन की, यहाँ आपको दूर, यहाँ पे आपको दूर मिलेगी। तो यहाँ इंडक्टिव इफेक्ट की अगर हम बात देखें तो यहाँ पे ऑक्सीजन एटम से करीब होने से या दूर होने से बेनिफिट ये मिलता है, यहाँ पे Hyperconjugation करना इसके लिए आसान हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे फाइव को मौका मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे इसकी विड्रॉइंग टेंडेंसी जो है, इस केस में अगर हम देखें ऑक्सीजन जो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी इसकी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से इसका Hyperconjugation ज़्यादा इफेक्टिव कहलाएगा, जिसकी वजह से हम इसको मानेंगे कि इसका मतलब फाइव वाला जो ज़्यादा स्टेबल होगा एज़ कम्पेयर टू फोर्थ, इसलिए फाइव लिखा फिर फोर्थ लिखा। इस तरह से आप बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल देख सकते हैं।
आई होप आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आया और Hyperconjugation समझने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं और डिटेल बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ Hyperconjugation पर डिस्कशन करूँगा। Thank you for watching my videos and subscribe my channel. If you want to, uh, want to more and more update for that, for GOC as well as the other chemistry part also.